नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल उषा दी रसोई में। आज मैं विंटर की एक बहुत ही स्पेशल सब्ज़ी बनाने वाली हूँ, वो है मेथी मटर मलाई, जो बनाने में बहुत आसान है और टेस्ट में बहुत ही लाजवाब है। तो चलो शुरू करते हैं। मेथी मटर मलाई बनाने की मुख्य सामग्री यहाँ सामने लिखी हुई है। फ्रेश मेथी को हमने यहाँ धुल करके काट लिया है। दो मीडियम साइज़ के टमाटर और दो मीडियम साइज़ के प्याज, जिन्हें हमने चॉप कर लिया है। एक हरी मिर्च जिसे हमने चॉप कर लिया है। जिंजर गार्लिक पेस्ट जिसे हमने पहले से ही तैयार करके रख लिया है और एक कटोरी हरी मटर। पैन को हमने पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया है। अब इसमें हम तीन चम्मच तेल डालेंगे। तेल हमारा गर्म हो गया है। अब इसमें हम बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। प्याज को हमें हल्का सा कलर चेंज होने तक भूनना है। प्याज का कलर चेंज हो गया है। अब इसमें हम टमाटर डालेंगे। टमाटर डाल करके इसे चलाएँगे। टमाटर को चलाते हुए गलने तक पकाना है। कटी हुई हरी मिर्च, जिंजर गार्लिक पेस्ट और नमक डाल करके इसे अच्छे से चलाएँगे। अब इसमें मसाले डालेंगे। आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा गरम मसाला। अब इन्हें पका लेंगे। मसाले हमारे पक गए हैं। अब इसमें डालेंगे हरे हरे मटर। मटर को हम अच्छे से मिक्स करेंगे।
मटर हमारे मसालों में अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब बारी आती है कटी हुई मेथी की, इसे भी डाल देंगे। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सब्जियाँ अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब पैन को ढक देते हैं। ढकने से सब्जियाँ अच्छे से पक जाएंगी। हमने ड्राई मेथी मटर मलाई बनाई है। अगर आप ग्रेवी पसंद करते हैं तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। सब्जी को बीच-बीच में चलाते रहें जिससे कि सब्जी पैन में चिपकने ना पाए। मेथी और मटर पक गए हैं। इसमें आधा कटोरी मलाई डाल करके इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। मलाई डालने के बाद इसे दो मिनट ढक करके पकाएंगे। अभी हमारी सब्जी बन करके तैयार हो गई है। अब इसे सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं। मलाई और धनिया से इसकी गार्निशिंग कर लेते हैं।
वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.